प्रधान मंत्री मोधी ने लगवाई वाक्सेन, यह बहुत बड़ी ख़बर इस वक्क की. PM मोधी ने वाक्सेन लगवाई है, आपको बताते हैं आज वैक्सिनेशन के दूसरे चरण की चुर्बात और इस सब के बीच जो बड़ी खबर आ रही है वो प्रधान मंत्री मोधी ने लगवाई है वैक्सीन ये इस वक्ती सबसे बड़ी खबर प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने लगवाई है वैक्सीन आज दूसरा चरण और इस दूसरे चरण के तैट प्रदान मोधी की तरफ से वैक्सीन लगवाई गई पहली डोज लगवाई है प्रदान मोधी ने वैक्सीन की दो डोज लगनी है और इस सब के बीच प्रदान मोधी की तरफ से पहली डोज लगवाई गई है वैक्सीन की पह को वैक्सिनेशन लगवाई जाएगी तो वहीं दूसरी तरफ पैंतालीस से साथ की उम्र के बीच के लोग जो बीमारी से ग्रसित हैं उनको भी वैक्सिन लगेगी लेकिन जो सबसे बड़ी खबर आ रही है वह है कि प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने दूसरा चर्ण वैक् वैक्सिन की डोज लगवाई है क्योंकि आज से एक तारीक से कोरोना वैक्सिनेशन का दूसरा चरण शुरू हो रहा जिसमें साथ साल से उपर के हर वैक्सित को बीच जिनको बीस तरह की बीमारियां उसकी लिस्ट भी सरकार ने जारी की है तो पीयाम ने ये भी अपील किये कि जो भी लोग अब पीका लगाने की पातरता रखते हैं उसमें आते हैं साथ साल से उपर के वो सभी पीका लगवाएं तो एक तरह से पीम का पीका लगवाना पहले जैसी हो साथा उपर जो लोग हैं उनको वैक्सिनेशन किया जाएगा दूसरे चरण के तैत और इस सब के भी जो बहुत बड़ी जानकारी है वो ये और ये महतुपूर्ण तस्वीर भी हम आपको दिखा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की तरफ से पहली डोज वाक्सीन की ली है को ब webinar लोज ली जाए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने एंफ में डॉक्टर जी तरफ से उनको पहली दोस लगाए गई और दे की मुष्कषार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी इन दिखाइगे दे रहे हैं तो AIMS में ये पहली दोस लिया फ़स्स्टुर्द ऑप नाइंटीन वैक्सीन एक्ट एम सेंटर तो प्रदानमंत्री नहिंद्र मोधी की तरफ से पहली दोज लगवाई गई है वाक्सीन की तो आज दूसरे चंद की शिर्वात और इस सब के बीच यह बहुत बड़ी खबर और बहुत मैं तो पूर्ण भी देश के लिए भी विक्रा लगना आज से शुरू होगा देशबर में पीम ने सबसे पहले टीका लगवाया है तो इससे एक यह संदेश की जाएगा कि जो लोग वेक्सिनेश्ट लेकर सवाल उठा रहे थे उन सबको जवाब है प्रदार मंत्री की तरफ से और पीम ने साफ ये का है कि यह तीका हमारे पीम का टीका लगवाते वे फोट आने के बाद लोगों को एक बड़ा संदेश मी जाएगा और जो कई तरह की जिजग थी लोगों के बीच में वो जिजग दूर करने में एक बड़ी मदद मेरी तो उम्मीद ये की जानी चाहिए कि अब त्रफान मंत्री के टीका लगवान कि देश के 10,000 से जादा सरकारी केंद्रों में एक टीका मुफ जाएगा यानि वहाँ पर कोई भी वेक्टी जा सकता है उसकी भी वेक्टी का पर टीका करन मुफ होगा हालां कि जो कि मीजी सेवाई लेना चाहते हैं उन्हें प्रती डोज 200 रुपे का खरजा करना पड़ेग लेकिन सरकारी केंद्रों पर कोई भी वेक्टी देश भर के 10,000 केंद्रों पर जा करके अपना टीका करन मुफ जा सकेगा विक्रांत अब ये डर भी खत्म होगा क्योंकि लगातार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी हर जगा से यही कहते हुए दिखाई दे रहे थे कि पूरी तरीके से वैक्सीन सेफ है अपने वैज्ञानिकों पर भरोसा करो जो ब्रहम लोग फैला रहे हैं उन पर बिलकुल मत ज गई है तो यह कहीं ना कहीं उन लोगों तक मैसिज पहुचानी की भी कोशिश के डर ये नहीं पूरी तरीकी से सेफ है खुद उन्होंने लिए ये वैक्सीन प्रदानमंद्री का टीका लगवाने का ग्रश्य देख करके एक निशित तोर पर लोगों का जो डर ठीजक जो तमाम तरह के सवाल से वो सब दूर होंगे और जहां तक रही वैक्सीन की बात तो ये सेफ है दुनिया के तमाम देश हमारे देश से वैक्सीन ले रहे हैं खईयों को हमने निशुल्प दिया मानुवता के अधार पर भारत में कुछ लोगों ने भारत देश से खरीदी भी है तो निशित तोर पर एक भारत जो अपनी वैक्सीन को लेकर करके कि वैक्सीन सबसे पहले पंकत्रया यह कई तो नहीं यहां से लिए लेकिन निश्काई सवाल ओड़ रहे हैं यहां पर भी राजनीती काभी हुई की वैक्सीन को लेकर लेकिन प्रधान मंत्री के अब टीका लगवाने का अफ़ दरश्य सामने आने के बाद आम लोगों को एक बड़ी सीख मिले की उनके अंदर का जो बहर डर और जो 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 जी के कारण उनके दिमाग में आप वो सब दूर करने में मदद मिलेगी क्योंकि देश के प्रधान मं प्रधान मंत्री नेंद मोधी की तरफ से एमस में वैक्सीन की पहली डोस ली गए लेकिन ये कितना बड़ा संदेश देशवासियों के लिए कि काफी आशनकाई उट रही थी इसको लेकर की मैसिन जलवाई जाए कि नहीं सरकार काफी लोगों को खुला मंत्रम दे रही थी कि आए प्राइव नीजी सचेत्र को इसमें इन्वाल किया रहा था पहले और दूसरे चरण में जो जो लख शे था उसको प्राथ किया गया थ कि जो को दिया जाए तो एक प्रतानमंद्री पुनसब के बाद जब यह चरण शुरू है तो प्रतानमंद्री सबसे आगया है और करोना के वैसे दिलवाई है एक देश्वास्यों को सीधा संदेशे के डरने की जरूरूरत नहीं है बुजूर्गों चाहे चाहे युगा हो पचाँ के पार का जो अभी लक्ष है जो को मोर्बिड नहीं है जो को मोर्बिड वह सब पाज़ दिलवाई तो यह इसमें ना कोई चिंता की बात है ना आशांका की बात है ना इसका कोई एक आप दूसरा इफेक्ट पड़ेगा तो जाइज तर परतानमंद्री के आने से द और सीधे तोर पर यह दिखाने की और जाहिर तोर पर यह बताने की भी कोशिश के हर आम और हर खास को कुरोणा के खिलाफ इस जंग में अपनी भागेदारी निभानी होगी लिखाने की सबसे पहले लक्ष बनाया कि इने के टार्गेट करना है तो सबसे पहले जो पहले लोगों को आने को कहा गया कि आप जो आप जो नॉर्मल लोग है वो आकर आएं जो 3 कोरड़ों जो बुजोर्ग हैं वो सामने आकर आएं तो एक लक्ष को एक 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 फेज में सरकार ने प्लान किया था और उस फेज की रिसाब से सरकार चलती गई और लोगों में जागरिती भी आती गई है तो प्रधान मंत्री के सामने आने से एक तो सीधा साहब में संदेश है पुरे देश को कि अब इस वैक्षिन से ड़ने की जरूरत नहीं है भारत दुनिया भर के देशों को वैक्षिन सप्लाई कर दी रहा है और भारत के शुरू हो चुकी है और प्रधान मंत्री उसमें ख़ुष सामने आया और जहां तक क्रूना वैक्षिन की बात इसकि की मतों को भी फिक्स रखा गया है कि और दूसरा के नीजी छेत्र को इंवाल किया गया है जाहिस तरपर अदर नीजी छेत्र सामने आता है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचने में सरकार को मदद मिलेगी, तो एक शुरुवात हो गही है, मुझे लगता है अब धरे देरे अब लोगों की आशंकाय दूर होंगी और प्रधान मंतरी के सामने आने, प्रधान मंतरी की अपील का लोगों को पता है, भारत क प्रधान मंत्री मोधी की तरफ से ली गई और साथी आप जो दूसी डोज है क्योंकि दो डोज लगनी है उसके बारे में भी कुछ पता चल पा रहा है बिल्कुल जो कि असी पहली डोज दी गई है जो हमें जानकारी मिल रही है तो पीम ने यह टीका लगवा करके बड़ा संदेश लोगों को भी देने की क्योशिश किये कि यह पूरी तरीके से टेफ है और पीम ने सभी लोगों से अपील किये कि अब जो भी पातरता रखते हैं जो भी 60 साल से उपर के लोग है या फिर वो लोग कि उमर 45 से उपर है लेकि जो 20 तरह की तूची एक जारी की है के इन सरकार ने उनमें अगर कोई बीमारी उनको है तो वो ठीका लगवा सकते है और यह जो राउंड है यह सबसे महत्कून इसलिए है क्योंकि साथ साल से उपर के जो गंभी प्रिमारियों से पहले से बीडित है उनको कोरोना का ज्यादा खत्रा रहता है इसी कारण इस पूरे दोर को सफल बनाने के लिए प्रधानमंत्री ने सबसे पहले तीका लगवाया औ इस पूरे गाउंड की सफलता अब इसी पर ठीकी है कि कितने ज्यादा लोग आएंगे और एक तरह से अब यह साफ दिखाई दे रहा है कि धानमंत्री ने जिस तरह से टीका लगवाया तो लोगों के मन में जो शंकाज भै जो डर था या फिर राजनीती जो हुई थी उसके कारण जो सवाल उनके मन में उठ रहे थे वो सभी अब दूर होंगे और लोग अपना टीका करण करवाने हैं और देश के 10,000 के सरकारी केंद्रों में टीका करण पूरी तरह से मुख्ष होगा यानि वहाँ पर कोई भी वैक्षी जा करके अपना टीका लगवा सकता है अपन कि सरकार ने क्याप लगा लिए यानि 200 पर कोई भी निजी अस्पताल प्रिटी डोज नहीं ले सकेगा बिलकुल तो यह मैं तो पूर्ण तस्वीर प्रधान मंतरी नेंदमोधी की तरफ से वाक्सीन की पहली डोज एम्स में ली गई